बीते कुछ दिनों से एक बड़े loan fraud case में धड़ाधड़ एक्शन हो रहा है, जिसे सूट बूट की सरकार विपक्ष कहता रहता है। आप सुनते हैं ना हमेशा Rahul gandhi और उनके मित्र जो हैं वो कहते रहते हैं ये सूट बूट वालों की सरकार है। उसी suit boot, so called suit boot वाली सरकार ने बड़े बड़े लोगों को जेल भेजने में कोई हिचक नहीं दिखाई। loan fraud case में देश के बड़े उद्योगपति और वीडियोकॉन ग्रुप के चेयरमैन venugopal धूत को अरेस्ट कर लिया गया। इससे पहले इसी केस में icici bank की पूर्व एम डी और सी ई ओ chanda kochhar और उनके पति दीपक कोचर को अरेस्ट किया गया। अगर परिभाषा के हिसाब से चलिएगा तो ये सारे सूट बूट वाले लोग हैं। देखिए सूट बूट पहने हुए भी हैं फोटो में, और ये वो लोग भी हैं जिनका कभी यू पी ए के राज में डंका बजता था, लेकिन आज ये सब जेल के अंदर। और ये जेल के अंदर क्यों हैं? इसकी वजह है यू पी ए के राज में हुए बैंक loan fraud का आरोप, वो केस जिसमें तीन हजार दो सौ पचास करोड़ रुपए से ज्यादा की धोखाधड़ी का आरोप। आज मैं आपको इस केस के बारे में तो बताऊंगा ही, साथ ही आपके उन पैसों का चैप्टर भी खोलूंगा जिसमें आपको पता चलेगा कि आपके पैसों को मनमोहन ने डुबाया या मोदी ने, और Modi के दोस्त या राहुल के देश के लिए खतरा कौन है। सबसे पहले अभी से शुरुआत करता हूं, फिर इतिहास में जाऊं। जिस loan fraud मामले में venugopal धूत जैसे बड़े उद्योगपति और chanda kochhar जैसी नामी बैंकर को अंदर कर दिया गया, उस मामले में सी बी आई ने एफ आई आर कब दर्ज की थी पता है? उसी सूट बूट वाली सरकार के समय दो हज़ार उन्नीस में, यू पी ए के समय नहीं हुआ था। लेकिन यह मामला कब शुरू हुआ वो भी बताता हूं। साल दो हज़ार सत्रह में सी बी आई को शिकायत मिली कि chanda kochhar ने रिश्वत लेकर वीडियोकॉन ग्रुप को लोन बांट दिए। अब अगर सूट बूट वाली सरकार थी तो बचाना चाहिए था, पर ऐसा हुआ नहीं। साल दो हज़ार अठारह में सी बी आई ने इसकी जांच शुरू कर दी और साल दो हज़ार उन्नीस में एफ आई आर दर्ज हो गई। एफ आई आर में chanda kochhar, दीपक कोचर जो उनके पति हैं, और venugopal धूत का नाम आ गया, वीडियोकॉन के जो चेयरमैन। इसके अलावा दीपक कोचर की company New Power Renewables Private Limited का नाम आया। अब इसका नाम क्यों आया अभी आगे बताऊं। venugopal धूत की company Supreme Energy, Videocon International Electronics Limited और वीडियोकॉन इंडस्ट्रीज लिमिटेड का भी नाम इस जांच में आया। सी बी आई ने सूट बूट वालों को छोड़ा नहीं, उसने इनके खिलाफ आपराधिक साजिश और प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के तहत केस दर्ज कर लिया। loan fraud के इस हाई प्रोफाइल केस की कहानी शुरू लेकिन सूट बूट वाली सरकार में नहीं हुई, शुरू उस सरकार में हुई जो जिसके नेता अब सूट बूट वाली सरकार होने का आरोप लगा। loan fraud के इस हाई प्रोफाइल केस की कहानी शुरू होती है साल दो हज़ार नौ में, जब यू पी ए की सरकार। मई दो हज़ार नौ में icici bank ने chanda kochhar को सी ई ओ बनाया और एम डी का पद भी दे दिया।
उसी साल छब्बीस अगस्त को videocon इंटरनेशनल इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड को तीन सौ करोड़ का भारी भरकम लोन मंजूर हो गया। अब सुनिए आरोप क्या लगता है। तीन सौ करोड़ का पहले लोन मिला। कहा जा रहा है कि सात सितंबर दो हज़ार नौ को लोन videocon कंपनी को दिया गया। इस तीन सौ करोड़ के लोन के अलावा साल दो हज़ार नौ में दो हज़ार ग्यारह के बीच वीडियोकॉन ग्रुप को पंद्रह सौ पचहत्तर करोड़ रुपए के पांच हाई वैल्यू लोन और दे दिए गए। मतलब लगातार यह सब चलता रहा। आरोप है कि वीडियोकॉन ग्रुप को यह लोन बैंक की पॉलिसी और आर बी आई के नियमों को ताक पर रखकर दिया गया। अब सवाल ये, इतने बड़े बड़े लोन दिए जा रहे थे और इस देश के उस वक्त के प्रधानमंत्री जो इतने बड़े अर्थशास्त्री हैं रहे थे, जो एक समय में आर बी आई के गवर्नर भी रहे थे, उनको यह सब नहीं दिखा। अच्छा, उनको एक लोन का नहीं दिखा होगा, बाकी का तो दिखना चाहिए था, जिसके बारे में मैं अभी आपको आगे बताने वाला हूं। जाहिर सी बात है कि वीडियोकॉन ग्रुप ये मेहरबानी फ्री में तो नहीं कर रहा होगा, क्योंकि आरोप ऐसे ही नहीं लग रहे। अब खेल क्या हुआ, सी बी आई की एफ आई आर के मुताबिक जरा उसको सुनिए। सात सितंबर दो हज़ार नौ को वीडियोकॉन ग्रुप को तीन सौ करोड़ का लोन मिला। अगले ही दिन आठ सितंबर यानी नेक्स्ट डे सी बी आई का आरोप है कि इस तीन सौ करोड़ में से चौसठ करोड़ रुपए न्यू पावर, जबकि तीन सौ करोड़ रुपए का लोन वीडियोकॉन की कंपनी को इसलिए नहीं दिया गया था कि वो लोन की रकम किसी और कंपनी को दे दे। सीबी अब भाई लोन इसलिए थोड़ी मिलता है, आप मेरे से कहें कि भैया थोड़ा थोड़ा उधार देना और फिर आप मुझसे उधार लेके आप किसी और को उधार दे दें या किसी और में इन्वेस्ट कर दें। सी बी आई का एफ आई आर में आरोप यह भी है कि वीडियोकॉन ग्रुप को तीन सौ करोड़ रुपए का लोन मंजूर करने के बदले चौसठ करोड़ रुपए जो इन्वेस्टमेंट हुआ वो रिश्वत के तौर पर दिया। साल दो हज़ार नौ में वीडियोकॉन ग्रुप को तीन सौ करोड़ और फिर साल दो हज़ार ग्यारह में साढ़े सात सौ करोड़ का लोन icici bank ने दिया। इन दोनों लोन को मंजूर करने वाली सैंक्शनिंग कमेटी में chanda kochhar भी थी। इसके बाद साल दो हज़ार बारह में भी वीडियोकॉन ग्रुप को तीन हज़ार दो सौ पचास करोड़ रुपए का लोन दे दिया गया। अच्छा, जो लोन दिया जा रहा था उसमें से वापस कुछ नहीं आ रहा है, लेकिन लोन पे लोन चला जा रहा है। आरोप है कि chanda kochhar के icici bank की मजबूत पोजीशन पर रहते हुए वीडियोकॉन ग्रुप की कंपनियों को जो लोन दिए गए उसमें से ज्यादातर लोन चुकाए नहीं गए और वो बैंक के लिए नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स एन पी ए बन गए, जिससे बैंक को सत्रह सौ तीस करोड़ रुपए का नुकसान हुआ। यह आरोप है। सी बी आई की एफ आई आर और अब तक की जांच के मुताबिक इस loan fraud की पूरी कहानी पहले ही रची गई।
chanda kochhar और उनके पति दीपक कोचर के साल उन्नीस सौ चौरानवे से ही वीडियोकॉन ग्रुप के मालिक venugopal धूत से अच्छे संबंध। chanda kochhar ने यह बात ना तो icici bank को बताई और ना ही खुद को उन कमिटीज से दूर रखा जो वीडियोकॉन ग्रुप की कंपनियों का लोन मंजूर कर रही थी। भाई कायदे से आपका कोई जानकार है जिसको सालों से जानते हैं, उसको लोन देने की बारी तो आपको कहना चाहिए कि भाई मैं दूर रहूंगी। यह आरोप लग रहा है कि भाई आपको दूर रहना चाहिए था, आप वहां होंगी तो भाई फेवरिज्म का आरोप तो लगेगा ना भाई, जिसको इतने साल से जाना है, हो सकता है लोन जान पहचान के नाम पे दे दिया हो। साल उन्नीस सौ छियानवे से दो हज़ार सोलह तक chanda kochhar मुंबई के जिस फ्लैट में रह रही थी वो भी वीडियोकॉन ग्रुप का था। साल दो हज़ार सोलह में इस फ्लैट को chanda kochhar के फैमिली ट्रस्ट ने वीडियोकॉन ग्रुप से सिर्फ ग्यारह लाख रुपए में खरीद लिया, जबकि फ्लैट की कीमत पांच करोड़ से ज्यादा बताई गई। कहा गया है आरोप में कि साल उन्नीस सौ छियानवे में यह फ्लैट पांच करोड़ पच्चीस लाख में बिका था, नाइनटीन नाइंटी सिक्स में। अच्छा, एक वक्त था जब बैंकिंग की दुनिया में chanda kochhar बहुत बड़ा नाम हुआ करती। साल दो हज़ार नौ में सबसे बड़े प्राइवेट बैंक को संभालने वाली वो पहली भारतीय महिला बनी थी। अच्छा, जिस सरकार को सूट बूट वाली बताया जाता है उसके समय तो जेल जाना पड़ रहा है, लेकिन जो सरकार बहुत साफ थी अपने हिसाब से, उसके वक्त जो लोग आज जेल जा रहे हैं उन्हें यू पी ए सरकार के वक्त दो हज़ार दस में पद्म भूषण दिया जा रहा था। chanda kochhar को पद्म भूषण मिला था भाई। साल दो हज़ार पंद्रह में टाइम मैगजीन ने उन्हें सौ सबसे प्रभावशाली लोगों की लिस्ट में शामिल किया था, लेकिन आरोपों की वजह से चार अक्टूबर दो हज़ार अठारह में chanda kochhar को icici bank से इस्तीफा देना पड़ा। सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज बी एन श्रीकृष्णा को इस मामले की जांच सौंपी गई थी। जांच कमेटी ने chanda kochhar को नियमों के उल्लंघन का दोषी पाया। दोषी पाए जाने पर chanda kochhar को पद छोड़ने पर मजबूर होना पड़ा।